मैंने भी देखे हैं, Intelligent आदमी कहा जाता है पता है, आपकी Class का Meritorious Student आप देख लो, Meritorious Student है जो 90% अब वह है, वो बच्चे या तो Bank Clerk बन गए, बन गए होंगे आपके आसपास वाले, या पटवरी में Select होंगे, या कोई और किसी तरह की SSC, CGL वगरा किसी और विकिंसी में Select हो पतर बच्चे, मेरे जो, मैं जिस मेरे आया हूं, मैंने 10-12th की है, वो या तो कोई Teacher है, या कोई Bank Clerk है, पटवरी है, ग्रामविका सदिकारी है, पुलिस Constable है, या इस तरह की Job में, Subordinate Services में, और मैं लगता था कि ये कुछ नहीं कर पाएगा, सत्य है ये, मेरे आसपास वाले, इवन मेरे मदर कहते थे, कि तू क्या पढ़ाई कर रहते है, सारे साथ वाले सब कुछ कहीं कहीं लग गए, तो अभी ऐसे ही गूम रहा है, नहीं, सिग्मा रूल कौन सा ही है, देख ले ना तुम तुमारा, रूल बना ले नहीं, ठीक है, तो देखिए आपको जब, लेकिन हाँ, कैसे हुआ यह, मैं सर के पास आया था, मुझे सब इंस्पेक्टर बनना साथ, सर ने का हमारे यहां सब इंस्पेक्टर कोई बैच नहीं चलता, तुम जाओ यहां से, और इस तरीके से उन्होंने बहुत बेरूखे से जवाब दिया, मुझे लगे यह कौन कैसे सर है य हो कुछ नहीं, है ना, 2010 की बात है, जुलाई 2010 मुझे याद है, आज भी, और वहां इंस्टूट वहां था, लालकोटी पे, उसमें इंस्टूट छोटा था, अब तो काफी पूरा रास्तान का one and only, एक ही इंस्टूट स्टार है, वो स्प्रिंगोर्ड अकेडमी है, 2010 की बात तो मैंने का यार, फिर क्या करें, तभी क्या हुआ, फिर वापिस मैं बैठा वही बाहर, मुझे गुस्त था, मैंने का कोई सुनाओ इनको, अंदर से यह इंपेशन्ट था ही, फिर वापिस बुलाए अंदर, बाहर से वो बीच में लगी भी थी, यह काच लगा हुआ था, बाहरे ही बेठा अबी, बुला हुआ द गदरी देख, सब इसक्री यह बेढ़ा है, मैं अब उसक्ता हुआ हो, सब इसक्री को आरश का और गवेख सेम है। ई कितार जैन्स द हखरा अ, हमार बाहर अविच का पड़न आपसे प्ड़ना है। इस institute के बारे में सुन रखा था, तो मेरे कुछ साथी जो यहां पढ़ रहे थे, वो RS की तयारी कर रहे थे, तो मैंने का यहां पढ़ लेंगे सब, तो मैंने जोइन किया, और August में vacancy Ie RS pre की, 2010 में, मैंने प्री के लिए फॉर्म बढ़ा, मेरा प्री हो गया, November, October में प्री का एक्जाम हुआ, दो महिने में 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 हो गया, December में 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 हो गया, और मैं इस तरह से नया नया जोस था, बहुत ज़्यादा पढ़ते थे, बारा बारा पंदरा पंदरा घंटेर, यह रोज, जितना पढ़ाया, to the point पढ़ते, syllabus oriented, marks oriented पढ़ा ही करते थे, December में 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 हुआ, March-April में इंटर्यू हुए, मेरा इंटर्यू तक चला गया, प्री भी हो गया, में में इंटर्यू मेरा call रहा, मैं इंटर्यू देखे आया, तो इंटर्यू मेरे last merit में 800 कुछ रेंक आई थी, 800, 800 रेंक में मुझे कुछ मिला नहीं, मेरा medical जन्रूर मुझे कोई भी गौवर्मेंट जॉब नहीं मिली उस समय उस वेकेंसी से, फिर वो उसके साथ इस सब इंस्पेक्टर की आईर मैं सब इंस्पेक्टर भी बन गया, 2010 वाली वेकेंसी में, अब फिर मैंने वापिस शुरू की, 2012 में RS की वेकेंसी आती है, तो एक बार आपका confidence उस कुछ कमिया थी, उनको सुधार करते हुए, 2012 वाली वेकेंसी में, मेरी 28th rank बनी, ओल रास्तान, तो 28 से मुझे, 28 से मुझे proper RAS मिल गया, रास्तान administrative services, उसके बाद, फिर simply, मैं RS बनने के बाद, तीन जगे मैं SDM रह लिया, कुछ लोग जानते होंगे, जैसे मैं रहा हूँ, SDM जालोर रहा था मैं, जालोर के है कोई? SDM जालोर headquarters पर रहा था, मैं लग बार राओंड 20 साल, फिर मैं रहा था SDM सुमेरपूर, पाली सुमेरपूर है कोई, हाँ, सुमेरपूर रहा था मैं, फिर रहा SDM किशनगर्ड, यह एजमेर है न, अजमेर हाईवे पर दूदू से आगे, किशनगर्ड रहा, फिर दैन सीनेर स्केल में प्रमोशन हो गया, अभी मैं फिर यहां रेव अब आप बताओ, मैं अगर उसी सोच के साथ रहता, अगर नहीं, मैं नहीं कर सकता, मेरा तो नहीं है, मैं और किसी जॉब में इदर उदर हो जाता, या मेरे आसपास के कुछ लोग में महारास्टर में भी चले गए, किसी दूसरी जॉब में इदर उदर, है न, तो वो भी था, option तो था ही था, क्योंकि लोग मिडल क्लास फैमिली से बेलोंग करता हूँ, तो हमारी पहली priority क्या होती, जॉब, जॉब किसकी करनी,